नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित NauKRi ZONE में आपका एक बार मैं फिर से हार्दिक अभिनंदन करता हूं। ये वीडियो जो है आपका हरिवंश राय बच्चन जी का जो आत्म परिचय और दिन जल्दी जल्दी ढलता है उस उसका आपको हल बताऊंगा मैं। आने वाला जो jssc का पंचायत सचिव, पंचायत सेक्रेटरी का जो एग्ज़ाम है उसमें आरोह भाग 2 और Vitan bhag 2 जो आपका द्वितीय पेपर है उसमें से पूछा जाएगा। इससे पहले मैं आरोह भाग 2 का जो पतंग, जो आलोक धनवा जिनके राइटर हैं उनके बारे में एमसीक्यू पोस्ट कर चुका हूं हमारे इसी चैनल पे। आप यदि उसे नहीं देखे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, या हमारे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी पोस्ट किया हुआ है, आप देख सकते हैं। दोस्तों, मैं आपका कंप्यूटर का एमसीक्यू भी जल्द ही पोस्ट करने वाला हूं, तो हमसे आप जुड़े रहिए। और हमसे जुड़ने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल बटन को भी दबा सकते हैं, जिससे मैं नेक्स्ट वीडियो जब भी अपलोड करूंगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और यह वीडियो आपको पसंद आता है तो दोस्तों प्लीज़ प्लीज़ आप लोग लाइक बटन ज़रूर दबाएं। जिस तरह प्रत्येक इंजन को चलने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है, उसी तरह हमारे इस चैनल को चलने के लिए आपका एक लाइक बहुत ज़रूरी है। आपका एक लाइक हमें ऊर्जा प्रदान करेगी। तो दोस्तों यदि पसंद आता है तो प्लीज़ आप लोग लाइक दबा बटन दबाना ना भूलें, क्योंकि आप मैं देखता हूं कि व्यूअर तो देख लेते हैं लेकिन वो लाइक बटन बटन जो है वह दबाने में काफ़ी कंजूसी करते हैं। तो प्लीज़ दोस्तों लाइक बटन ज़रूर दबाएं। एक बात और बताना चाहता हूं कि प्लीज़ प्लीज़ आप एक बार वीडियो को पूरा ऑनलाइन देख ले, उसके बाद ही इसे डाउनलोड करें दोस्तों। प्लीज़ हमारे मेहनत को व्यर्थ ना करें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। आपका है हरिवंश राय बच्चन जी का जो आत्म परिचय और आपका दिन जल्दी जल्दी ढलता है उसके बारे में आपको एमसीक्यू करवाऊंगा। उससे पहले मैं आपको कुछ इस कविता के बारे में, हरिवंश राय बच्चन जी के बारे में बता दूं कि हरिवंश राय बच्चन जी का जो जन्म हुआ है आपका 1907 ईस्वी में हुआ है आपका इलाहाबाद, जो कि उत्तर प्रदेश में है। इसके बाद आपका हरिवंश राय बच्चन जी जो है उनकी शिक्षा जो है वो आपका एमए किए हैं और फिर पीएचडी किए हैं आपका कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से। दोस्तों कभी कभार पूछ लिया जाता है कि पीएचडी हरिवंश राय बच्चन जी आपका कहाँ से किए हैं, तो आपका कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से किए हैं। इसके बाद है आपका हरिवंश राय बच्चन जी आपका 1942 से लेके आपका उन्नीस बावन तक यानी 10 वर्ष तक इलाहाबाद विश्वविद्यालय में आपका प्रधानाध्यापक रह चुके हैं, यानी हेडमास्टर रह चुके हैं। इसके बाद आपका आकाशवाणी के साहित्यिक कार्यक्रम कार्यक्रम जो थे उससे भी संबंधित रहे हैं दोस्तों। और उसके बाद विदेश मंत्रालय में ये हिंदी के विशेषज्ञ हुए थे। आपसे यदि पूछ लिया जाता है कि हरिवंश राय बच्चन जी विदेश मंत्रालय में किसके, किस सब्जेक्ट के, किस विषय के आपके विशेषज्ञ थे, तो आपका आंसर होगा हिंदी। इसके बाद इनकी कुछ प्रमुख जो रचनाएं हैं उनके ऊपर गौर करते हैं। एक रचना है आपका मधुशाला, मधु मधुशाला मधुशाला नाम है, जिसका आपका लिखा गया है 1935 ईस्वी को। उसके बाद है एक आपका मधुकलश, मधु कलश मधुकलश नाम है, जिसको लिखा गया है 1938 में। और एक और 1938 में लिखा गया है, नाम है आपका मधुबाला, मधुबाला, मधुबाला है, ये भी आपका 1938 में आपका लिखा गया है। और ये जो तीनों है ये आपका काव्य संग्रह है दोस्तों। इसके बाद निशा निमंत्रण, निशा निमंत्रण ये भी आपका काव्य संग्रह है। टूटी फूटी कणियाँ ये भी काव्य संग्रह है दोस्तों। सतरंगिनी, सतरंगिनी ये भी काव्य संग्रह है हरिवंश राय बच्चन जी का। इसके बाद है आपका क्या भूलूं क्या याद करूं, नीड़ का निर्माण फिर, आरती और अंगारे, बसेरे से दूर, दस द्वार से सोपान तक। ये जो मैंने आपको बताया ये सारे आत्मकथा है। मैं फिर से एक बार दोहराना चाहता हूँ कि आत्मकथा है आपका क्या भूलूं क्या याद करूं, नीड़ का निर्माण फिर, आरती और अंगारे, बसेरे से दूर, दस द्वार से सोपान तक, ये सारे आपकी आत्मकथा हैं। इसके बाद एक इन्होंने डायरी भी लिखा है, उस डायरी का नाम है प्रवास की डायरी। आपका नाम है प्रवास, प्रवास की डायरी, प्रवास की डायरी नाम है दोस्तों। और इन्होंने एक शेक्सपियर का जो आपका इंग्लिश पोएट्री है उसका आपका इन्होंने ट्रांसलेट किया है, जिसका नाम है आपका हैमलेट, हैमलेट नाम है आपका। और एक और है आपका जिसका कोई आपका पोएट्री वगैरह होगा किसी भाषा का, उसका ट्रांसलेट किया, उसका नाम है आपका मैकबेथ, मैकबेथ नाम है, ये ट्रांसलेट है। इसके बाद एक क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि यदि पूछ लिया जाता है कि बच्चन ग्रंथावली के नाम से हरिवंश राय बच्चन जी का जो आपका काव्य है वो कितने खंडों में प्रकाशित हो चुका है? तो आपका आंसर होगा आपका दस खंडों में प्रकाशित हुआ है बच्चन ग्रंथावली के नाम से। याद रखिएगा दोस्तों, बच्चन ग्रंथावली के नाम से दस खंडों में प्रकाशित हो चुका है। इसके बाद है आपका इनका जो निधन हुआ तो आपका 2003 में हुआ था, आपका मुंबई में, मुंबई में 2003 में हुआ था। ये इनके बारे में कुछ सारांश है। तो दोस्तों इसके बाद हम लोग आपका एमसीक्यू करते हैं। ये जो एमसीक्यू है ये आपका आत्म परिचय और दिन जल्दी जल्दी ढलता के बारे में बताऊंगा। तो देखिए आपका पहला है कि श्री हरिवंश राय बच्चन जी का जन्म इलाहाबाद में हुआ, वो कहाँ इलाहाबाद में आपका कब हुआ? तो आपके मैंने कुछ देर पहले ही बताया था कि श्री हरिवंश राय बच्चन जी का जन्म इलाहाबाद में सन उन्नीस सौ सात को हुआ था। इसके बाद अगला एमसीक्यू है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी रचना हरिवंश राय बच्चन जी की नहीं है? आपके मधुशाला है, मधुबाला है और निशा निमंत्रण तीनों है, लेकिन यामा जो है ये आपका महा महादेवी वर्मा जी की है, महादेवी वर्मा जी की है आपका यामा। और इसी यामा के लिए महादेवी वर्मा जी को आपका ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। ये पूछ सकता है दोस्तों कि यामा जो है आपका किन की रचना है, महादेवी वर्मा का, और ज्ञानपीठ पुरस्कार कौन से लेख के लिए महादेवी वर्मा को मिला था, तो आपका होगा आंसर यामा। इसके बाद है कविता में सांसों के दो तार का क्या अर्थ है? आपके ऑप्शंस यहाँ चार है और इसका राइट आंसर है आपका दो तार। पहला तार सुख है, दूसरा तार आपका दुख है, तो दोनों तार आपका सुख और दुख के बारे में बताया गया है। इसके बाद है दोस्तों अगला आत्म परिचय आपका जो काव्य है, काव्यांश है, उसकी प्रकृति कैसी है? तो इसकी जो आपकी प्रकृति है दोस्तों वह है आपका गीत, इसका राइट आंसर। आप दोस्तों अपने आप को टेस्ट भी दे सकते हैं इस एमसीक्यू के जरिए। आप हमारे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि आप यदि पढ़े हुए हैं तो आपका कितना आंसर सही है। इसके बाद है कवि के अवसादग्रस्त होने का क्या कारण है? आपके यहाँ ऑप्शंस दिए गए हैं और इसका राइट आंसर है आपका विरह। विरह का मतलब होता है बिछड़ना। कविवर जो है वह अपने पत्नी से बिछड़ गए हैं, जिसके कारण वह अवसादग्रस्त हो गए हैं। इसके बाद है आपके इनमें से कौन सी रचना आत्मकथात्मक नहीं है? तो आपका जो आपका सतरंगिनी जो है वह आत्मकथात्मक नहीं है, बल्कि एक काव्यांश है, काव्य संग्रह है हरिवंश राय बच्चन जी का सतरंगिनी। इसके बाद है कविता में जग जीवन का भार, जो आपका है जग जीवन का भार का क्या मतलब है? तो जग जीवन का भार का आपका मतलब है भौतिक जीवन की कठिनाइयाँ, आपका इसका राइट आंसर है सी। इसके बाद है अगला आपका, कविवर ने स्वयं को कौन सी उपाधि दी है? तो कविवर ने स्वयं को अपने आप को वो दीवाना बताए हैं इस कविता में, बी राइट आंसर। इसके बाद है आत्म परिचय कविता में कविवर किसका भार लिए फिरता है? तो आपका वो जगजीवन का भार लिए फिरते हैं। इसके बाद है कविता में कवि को कैसा संसार नहीं भाता है? तो आपका कविवर को आपका अपूर्ण संसार नहीं भाता है, बी राइट आंसर है। इसके बाद है कविवर के अनुसार यानी हरिवंश राय बच्चन जी के अनुसार दुनिया को जानने से भी अधिक कठिन कार्य क्या है? वह है आपका स्वयं को जानना। इसके बाद है मैं जगजीवन का भार लिए फिरता हूँ, आपका में कैसा भाव है? तो इसमें दोस्तों आपका जो है आपका कुंठा का भाव है, सी राइट आंसर है। इसके बाद आत्म परिचय कविता में कविवर किसकी याद लिए फिरता है? मैंने आपको बता चुका हूँ कि ये आपकी जो है पत्नी की याद लिए फिरते हैं। इसके बाद संसार के लोग क्या सुनकर झूमने लगते हैं? तो वह है आपका प्रेम गीत। संसार के जो लोग हैं वो आपका प्रेम गीत सुनकर झूमने लगते हैं। इसके बाद आपका हरिवंश राय बच्चन जी का जो है निधन मुंबई में हुआ आपका, तो वो कब हुआ? आपका है आंसर यहाँ पे आपका 2003 में मुंबई में हुआ है। इसके बाद आपका स्नेह सुरा का पान से सुरा जो आपका शब्द है वो किसके लिए प्रयुक्त किया गया है? तो आपका वो यूज किया गया आपका स्नेह सुरा का पान के लिए यूज किया गया है, स्नेह के लिए। आपका है आत्मपरिचय कविता में दाना जो है आपका शब्द वो किसके लिए प्रयुक्त किया गया है? दाना शब्द जो है वो आपका ज्ञानवान व्यक्ति जो है उनके लिए आपका प्रयोग किया गया है। इसके बाद है कविवर ने प्रगति पक्ष से किसे ठुकराने की बात कही है?
तो आपका कविवर ने आपका वैभव को ठुकराने की बात कही है। इसके बाद है कविवर ने आत्म परिचय कविता के अंत में कौन सा संदेश दिया है? तो आपका दिया है सी, मस्ती का आपका संदेश दिए हैं। इसके बाद अगला है आत्म परिचय कविता में कविवर अपने अपूर्ण संसार की पूर्ति किससे करता है? तो आपका कविवर जो है अपने अपूर्ण संसार की जो पूर्ति है वह आपका स्वप्न से करता है। इसके बाद है आपका मैं निज उर के उद्गार लिए फिरता हूँ, यहाँ पर आपका उर के उद्गार से क्या मतलब है? तो उर के उद्गार से मतलब है आपका हृदय का प्रेम, ये इसका राइट आंसर है। इसके बाद है आत्म परिचय कविता जो है ये इसमें कुल कितने पद हैं आपका संकलित है? तो आपका इसमें करीब जो है आपका टोटल पांच पद संकलित है। दोस्तों ये पूछ सकता है कि ये पूछा गया है इस तरह का क्वेश्चन राजस्व कर्मचारी में। इसके बाद है आत्मपरिचय कविता के अनुसार जग किससे पूछता है? आपका जो जग का गीत गाते हैं उसे ही जग पूछता है। इसके बाद आत्मपरिचय कविता में कविवर ने संसार को अपूर्ण क्यों कहा है? तो दोस्तों अपनी पत्नी के मृत्यु के कारण वो बिछड़ जाते हैं, जिसके कारण उनका संसार जो है उनके लिए आपका अपूर्ण रहता है, इसलिए अपूर्ण कहा है। मैं बना बना कितने युग रोज मिटते से आपका क्या आशय है? तो आपका है नए नए आदर्श बनना, इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद है मैं सीख रहा हूँ सीखा ज्ञान भुलाना, यहाँ पर जो आपका सीखा हुआ ज्ञान है वह उसके बारे में क्या बताया गया है, क्या अभिप्राय पूछा है इसमें? तो वह सीखा हुआ ज्ञान का मतलब आपके पुराने बातें से है। इसके बाद है मैं प्रतिपक्ष से उस पृथ्वी को ठुकराता, यहाँ उससे क्या तात्पर्य है? उस जो यूज किया गया है यहाँ पे ये उससे क्या तात्पर्य है? तो इसका है आपका धन दौलत और वैभव से तात्पर्य है कि उसको ठुकराता है। इसके बाद है दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता में कवि ने मुख्य रूप से किस का वर्णन किया है? तो आपका वर्णन किया है गतिशीलता का। गतिशीलता कि समय जो है आपका किसी के लिए नहीं रुकता, समय हमेशा गतिशील रहता है, समय के साथ जो व्यक्ति चलता है वही अपने लक्ष्य की प्राप्ति करता है। इसके बाद है आपका दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता के प्रथम पद में कवि दिन को कैसे ढलता हुआ बताते हैं? तो आपका जो है आपका काफ़ी जल्दी जल्दी ढलते हुए बताते हैं कि दिन जल्दी जल्दी ढलता है, यदि अपने लक्ष्य के लिए पहुंचना है तो आप समय के साथ चलिए, नहीं तो आप पीछे रह जाएंगे। इसके बाद है दिन जल्दी दिन ढलने के पश्चात किसका आगमन होता है आपका?
तो आपका दिन जब ढल जाता है तो आपका रात्रि का आगमन होता है। संसार के सभी प्राणी किसके साथ चलते हुए लक्ष्य की प्राप्ति करना चाहते हैं? तो आपका यदि किसी को लक्ष्य प्राप्त करना है संसार में तो उनको समय के साथ चलना चाहिए, तभी वो लक्ष्य की प्राप्ति कर सकते हैं। इसके बाद दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता में चिड़िया के बच्चे कहाँ से झांक रहे हैं? तो चिड़िया के जो बच्चे हैं वह आपका घोंसले से झांक रहे हैं कि उनकी जो मम्मी है वह आपका दाना चुगने के लिए गए, उनके लिए वो दाना लाएगी, खाना लाएगी, जिसके कारण वह घोंसले से इंतजार कर रहे हैं निकल के। इसके बाद है जीव जंतु तथा मनुष्य अपने गंतव्य तक पहुंचना चाहते हैं कब? आपका वो पहुंचना चाहते हैं रात्रि से पहले, वो चाहते हैं कि अपने घर पहुंच जाएं, जो भी पशु पक्षी वगैरह हो। इसके बाद है दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता के अनुसार प्रयत्नशील मनुष्य को अपना लक्ष्य कभी जो है आपका इसका आंसर होगा आपका कभी भी दूर नहीं लगता है, ए इसका राइट आंसर होगा। जो प्रयत्नशील व्यक्ति होता है वो समय के साथ चलता है, उनको दूर कभी नहीं लगता उनके लक्ष्य से। इसके बाद आपका चिड़िया के बच्चे क्या पाने की इच्छा रखते हैं? तो चिड़िया के जो बच्चे हैं वो आपका दाने आपका की इच्छा रखते हैं। इसके बाद है आपका दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता में समय को कैसा बताया गया है? तो समय जो है आपका वह गतिशील और परिवर्तनशील बताया गया है दोस्तों। इसके बाद है कविता के अंत में कवि दिन को कैसे ढलता हुआ, यहाँ डालता हुआ नहीं होगा आपका ढलता हुआ होगा, ढलता हुआ बताता है। तो दोस्तों इसका आंसर है आपका जल्दी जल्दी बताता है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें ज़रूर बताएं प्लीज़। यदि पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए दोस्तों, प्लीज़ दोस्तों लाइक करना ना भूलें। और यदि आपको लगता है ये किसी के लिए महत्वपूर्ण है तो आप हमें इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं फेसबुक, ट्विटर, व्हाट्सएप में। Thank you दोस्तों।